ध्यान रखने योग्य बातें अपना कीमती समय निकाल कर जरूर पढ़ें, बुजुर्गों द्वारा बताई गई। नंबर एक, सफ़ेद नमक के सेवन से अनेकों प्रकार की बीमारियाँ होती हैं, जैसे high blood pressure, diabetes, thyroid इत्यादि। इसकी जगह काला या सेंधा नमक का सेवन करके बहुत सारी बीमारियों से बचा जा सकता है। नंबर दो, आँखों की रोशनी तेज करने के लिए सबसे महत्वपूर्ण आंवला, जो कि इसके लिए वरदान है। नंबर तीन, अधिक उन फलों का सेवन करें जिसमें विटामिन सी पाया जाता है, जैसे संतरा, मौसमी, नींबू आदि। ये आँखों को सूर्य की रोशनी से होने वाले नुकसान से बचाता है। नंबर चार, बादाम को भिगो कर खाना भी आँखों के लिए फायदेमंद है। नंबर पाँच, मसूर की दाल दो चम्मच लेकर बारीक पीस लें। इसमें थोड़ा सा दूध मिलाकर पतला लेप बना लें। इस लेप को मुहासों पर लगाएं, रात भर लगाए रखें और सुबह हल्के गर्म पानी से धो डालें। नंबर छः, अर्जुन की छाल, मंजीठी और वासा की छाल को पीसकर शहद में मिलाकर लेप करने से मुहासे ठीक होते हैं। नंबर सात, मेथी के बीजों को एक घंटे के लिए पानी में भिगो दें, फिर इन्हें थोड़े से पानी के साथ पीसकर गाढ़ा पेस्ट बनाएं। इस पेस्ट को खुजली से प्रभावित क्षेत्रों पर लगाएं। पेस्ट सूखने पर त्वचा को पानी से धो लें। नंबर आठ, वजन कम करने के लिए खाना कम खाना चाहिए। जो आप खाते हैं उससे थोड़ा कम खाना चाहिए और दिन भर में थोड़ा थोड़ा करके खाना चाहिए, एक साथ कभी भी नहीं खाना चाहिए। नंबर नौ, गर्म पानी पीना चाहिए, थोड़ा थोड़ा करके, और पानी ज़्यादा पीना चाहिए। जूस पीना चाहिए, ज़्यादा पीनी चाहिए, दही खाना चाहिए और मिठाइयाँ मीठा बिल्कुल कम खाना चाहिए। नंबर दस, जितना हो सके पैदल चलने का अभ्यास डालें, यह पेट अंदर करने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करता है। नंबर ग्यारह, चाय के सेवन अगर संभव है तो बंद कर दें, चाय शरीर के लिए हानिकारक होती है। नंबर बारह, इन कुछ उपायों को आजमा कर आप अपने पेट को आसानी से कम कर सकते। नंबर तेरह, गुनगुने पानी में शहद, नींबू का रस, अदरक का रस सभी बराबर मात्रा में सुबह खाली पेट एक एक चम्मच आपस में मिलाकर लेने से एक माह ही में असर दिखने लगेगा। इन सब पदार्थों का बना हुआ मिश्रण लगभग आधा कप होना चाहिए। नंबर चौदह, एक गिलास पानी में एक चम्मच जीरा पकाना है। पकते हुए जब मात्र लगभग एक चौथाई बच या एक कप रह जाए तो उसे गुनगुना ही धीरे धीरे पी लें। दोस्तों, अगर यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसी तरह के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।